सो नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी? एक बार फिर से स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे और एक बार फिर से हम यहाँ पे देखने वाले हैं उत्तराखंड स्वास्थ्य विभाग भर्ती से जुड़ी बड़ी खबर, जो Latest update है Uttarakhand medical service selection board की तरफ से, वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको मिल जाती है Latest update. जितनी भी जो भर्तियाँ, जो चाहे वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे हो, परमानेंट बेसिस पे हो, या जो है प्रोजेक्ट बेसिस पे हो, या एडमिशन से रिलेटिव जो है आपकी क्वारी, जो सभी वीडियोज़ आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे जो Latest update आ रही है, होम्योपैथिक चिकित्सा सेवाएं उत्तराखंड के अंतर्गत चिकित्सा अधिकारी के पद के सापेक्ष जो एलिजिबल अभ्यर्थियों के साक्षात्कार संबंधी विज्ञप्ति। तो 9 जून 2022 क्रम में जो एलिजिबल कैंडिडेट थे उनके जो इंटरव्यू जो है 4 अगस्त 2023 से यहाँ पे आरंभ किए जा रहे हैं। तो वे जो है अभ्यर्थी यहाँ पे 20 जुलाई से, यानी कि इनके एडमिट कार्ड भी यहाँ पे निकल चुके हैं, वो अपना एडमिट कार्ड यहाँ पे डाउनलोड जो है कर सकते हैं। तो ये होम्योपैथिक चिकित्सा सेवाएं उत्तराखंड के अंदर जो होम्योपैथिक डॉक्टर्स हैं, होम्योपैथिक जो चिकित्सा अधिकारी है, इसके पद के लिए जो इंटरव्यू है यहाँ पे जो है आयोग ने नोटिफिकेशन दे दिया है। तो यहाँ पे जो है डॉक जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन या इंटरव्यू का जो डेट दे रखा है और यहाँ पे टाइम दे रखा है और जो है इंटरव्यू सेंटर्स, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 4 अगस्त से लेकर 12 अगस्त तक इंटरव्यू चल रहे हैं। टाइम दे रखा है साढ़े नौ बजे प्रातः और इंटरव्यू का जो आपका रहेगा वो होगा जो कार्यालय है उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड, भवन संख्या 23 lane number 3 Shastri Nagar, Haridwar road, Dehradun में, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इंटरव्यू यहाँ पे होना है। इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं यहाँ पे। एडमिट कार्ड जो है आपको जाना है, साथ ही जो इंटरव्यू लेटर्स है वो आपका इंटरव्यू सेंटर्स में एडमिट कार्ड आपको जरूर, इसके बिना आप जो है बिना एडमिट कार्ड के आपको प्रवेश नहीं दिया जाएगा, ठीक है। इंटरव्यू सेंटर में आपको जो है आधे घंटे पहले जो है पहुंच जाना है, ठीक है। रिपोर्टिंग टाइम आपका आधा घंटा पहले रहेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो भी ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपके, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं। तो जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स वो आपको जाएंगे। पासपोर्ट साइज़ के जो है सेल्फ अटेस्टेड फोटोग्राफ्स आपको ले जाने हैं, ठीक है। फ़ोन, कैमरा या इस टाइप का जो इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस है वहाँ पे इंटरव्यू में जो है यहाँ पे आपको ले जाना वहाँ पे अलाउ नहीं है, तो ये चीज़ें आपको वहाँ पे नहीं ले जानी है। कोई डी ए डी ए आपको इंटरव्यू के लिए नहीं दिया जाएगा। दो सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपीज जो है, सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनके दो सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपीज़ का सेट भी आपको बनाना है और वो सीक्वेंस जो आपका रहेगा डॉक्यूमेंट्स का वो इस तरीके से लगाना है। पहले नंबर पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, दूसरे नंबर पे दो कलर पासपोर्ट साइज फ़ोटो, तीसरे नंबर पे हाई स्कूल का जो है सर्टिफिकेट लगाना है, चौथे पे इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट, पाँचवें नंबर पे B H M S marksheet all जो पाँचवें ईयर की, और छठे नंबर पे बी एच एम एस की डिग्री, सातवें नंबर पे पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री आपको लगानी है, और आठवें नंबर पे आपको जो है रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट लगाना है मेडिकल बोर्ड का और नौवें नंबर पे आपको जो है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, दसवें पे आपका अगर कोई आर्मी जो एनसीसी वगैरह है वो वाला सर्टिफिकेट आपका लगेगा। ग्यारहवें नंबर पे कास्ट सर्टिफिकेट, बारहवें पे अगर कोई और भी कैटेगरी है सब कैटेगरी है वो सर्टिफिकेट, तेरहवें नंबर पे डोमिसाइल और चौदहवें नंबर पे नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको लगाना है। तो यहाँ पे जो 24 रिक्त पदों के लिए यहाँ पे जो है विज्ञापन जारी किया गया था और ये जो है इसमें जो है जो 23 जो अभ्यर्थियों द्वारा ही प्रत्यावेदन निर्धारित तिथि समय तक यहाँ पे प्रस्तुत किए गए। अभ्यर्थियों द्वारा प्रस्तुत साक्ष्यों एवं जो है वांछित अभिलेखों पर बोर्ड द्वारा सम्यक विचार किया। विचार के उपरांत ऐसे अभ्यर्थी जिनके वांछित प्रमाण पत्र अभिलेख पूर्ण पाए गए हैं उन्हें इंटरव्यू के लिए यहाँ पे सम्मिलित किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ अभ्यर्थी हैं जिनको कि जो है डिस्क्वालीफाई किया गया है, उनका यहाँ पे रीजन भी दिया गया, जैसे यहाँ पे अभ्यर्थी का नाम, पंजीकरण संख्या, पिता या पति का नाम, बोर्ड का निर्णय। तो जैसे यहाँ पे आप पहले नंबर पे देख रहे हैं तो यहाँ पे जो है एलिजिबल क्यों नहीं है, तो अभ्यर्थी द्वारा आवेदन पत्र में अंकित किए गए डाटा का विश्लेषण नहीं हो रहा है तथा अन्य वांछित अनिवार्य दस्तावेज यथा शैक्षिक प्रमाण पत्र, पंजीकरण प्रमाण पत्र इत्यादि संलग्न नहीं है। तो बोर्ड का निर्णय यहाँ पे जो है डिस्क्वालीफाई है। तो यहाँ पे जो है सूची के क्रम में प्रत्यावेदन प्राप्ति की अंतिम तिथि चौदह जून दो हज़ार तेईस तक अभ्यर्थी द्वारा डॉक्यूमेंट्स के समर्थन में पुष्ट साक्ष्य एवं प्रत्यावेदन कार्यालय को प्रस्तुत न करने के कारण बोर्ड द्वारा पूर्व में लिए गए जो डिस्क्वालीफाई संबंधी निर्णय को यथावत रखते हुए अभ्यर्थी को प्रश्नगत पद हेतु अंतिम रूप से यहाँ पे डिस्क्वालीफाई किया गया है। तो ये लिस्ट दे रखी है, तो यहाँ पे वो लिस्ट है जिन कैंडिडेट को यहाँ पे डिस्क्वालीफाई किया है और यहाँ पे रीजन भी दे रखा है कि भाई क्यों डिस्क्वालीफाई आपको किया गया है।